प्रियस इक्षार्थियो नमस्कार आज हम एक पाठ के माध्यम से आपको हिंदी साहित्य कि एक अत्यन्त लोकप्रिय एवं महतून विधा से परिचित कराएंगे वह विधा आकार में सरवाधिक विस्तृत होती है और अनेक दूसरी विधाओं को अपने भीतर समेट भी सकती है साथ ही दूसरे अनुशासनों जैसे समाशास्त्र इतिहास आदी को भी अपने भीतर पचा कर मार्मिक रूप दे सकती है आप समझ ही गए होंगे कि ये विधा जीवन की व्यापकता और जटिलता को संपूर्णता में चित्रित कर सकती है अब तक आपको ये संकेत मिल गया होगा कि हम किस साहितिक विधा की बात कर रहे हैं जी हाँ, हमारा आशय उपन्यास से है आपके पाठेक्रम में एक पाठ है विराटा की पद्मिनी, यह उपन्यास ही है अनेक कत्वों एवं विशेष्टाओं के आधार पर हम विराटा की पद्मिनी की चर्चा करेंगे उससे पहले हम कुछ बातें जान लेते हैं हिंदी उपन्यास को हम तीन युगों में बाठते हैं प्रेमचंद पूर्व युग, प्रेमचंद युग, प्रेमचंद उत्तर युग आप जानते ही हैं कि इन तीनों युगों के विभाजन में प्रेमचंद का नाम क्यों रखा गया इसलिए कि प्रेमचंद हिंदी के सरवादिक महत्पूर्ण उपन्यासकार हैं और उन्होंने उपन्यास के स्वरूप में उलेखनिय परिवर्तन किया इसपश्ट है कि प्रेमचंद युग में किसी भी उपन्यासकार के लिए लिखना और लोकप्रिय होना चुनोती पूर्ण रहा होगा विराटा की पदमिनी के रचनाकार व्रंदावन लाल वर्मा प्रेमचंद युग के ही उपन्यासकार है उन्हें हिंदी का पहला एतिहासिक उपन्यासकार कहा जाता है हिंदी की एतिहासिक उपन्यास लेखन परंपरा में उनका अधुतिय योगदान है वरिंदावन लारवर्मा का समय 1889 से 1979 है उनके गड़ कुंडार, विराटा की पद्मिनी, जहासी की रानी, लक्ष्मी बाई इन उपन्यासों में से विराटा की पद्मिनी की रचना 1933 इस्वी में हुई और यह पहली बार 1936 इस्वी में प्रकाशित हुआ सिक्षार्थियो, वर्मा जी के व्यक्तित्वी की कुछ ऐसी विशेशताएं थी जिन्होंने उन्हें एतिहासिक उपन्यास लिखने की और प्रेरित किया शिकार और घुमकडी के शौक के कारण उन्होंने बुंदेल खंड का चप्पा चप्पा चान लिया था उन्हें बुंदेल खंड की धर्ती, वहां की संस्कृती और भाशा शैली के प्रती गहरा लगाओ था साथ ही इतिहास के अध्यान में भी उनकी गहरी रुची थी इन सब के साथ साथ देश भक्ती का भाव उन्हें विरासत में मिला था बुंदेल खंड की अधम्य वीर्ता, सम्रिध संस्कृती और प्राकृतिक शुष्मा इतने मनोयोग के साथ उनकी रचनाओं में मिलना उनके देश प्रेम का ही परिचायक है सिक्षार्थियों आपने विराटा की पद्मिनी उपन्यास पढ़ा तो होगा ही, यदि नहीं पढ़ा है तो उसे अवश्य पढ़ ले आगे जो बाते हम करने जा रहे हैं, उन्हें बहतर रूप से समझने के लिए आपके लिए उपन्यास का पढ़ा होना अत्यान तावश्यक है वैसे आपकी सुविधा के लिए हम इस उपन्यास की कथा संक्षेप में आपको सुना देते हैं तो आईए इस कथा को एक बार सुन लेते हैं दिलिपनगर का एक राजा था नायक सिंग, वह बड़ा संकी तथा अधपगला था मकर संक्रान्ति का दिन था और इस अवसर पर राजा अपने दरबारियों के साथ पालर की जिल में स्नान करने आया इस दौरान राजकुमार कुंजर सिंग और सैनिक सरदार लोचन सिंग देवी के दर्शन के लिए दुर्गा मंदिर गए ठीक उसी समय कालपी के फोजदार अली मर्दान के दो मुसल्मान सैनिक भी वहां आये दोनों तरफ के सैनिकों में जड़प हो गई जड़प ने छोटे मोटे युद्ध का रूप ले लिया कालपी के सैनिक दुर्गा मंदिर को नश्ट करके दुर्गा का अवतार माने जाने वाली दांगी कन्या कुमुद का अपहरण करना चाहते थे इधर दलीप नगर का संकी राजा भी कुछ कम न था वह कुमुद के सौंदर्य की कहानी सुनकर इतना प्रभावित हुआ कि उसे अपने महल में रखना चाहता था संकी तो वह था ही इस सनक के चलते कालपी सैनिक टुकडी पर आकर्मन कर देता है और मारकाट मत जाती है सिक्षार्थियो नायक सिंग की हार बस होने को ही थी कि एक बहादुर बुंदेला देवी सिंग उधर आ निकला वह पालर में बारात के साथ दूला बनकर आया था वह नायक सिंग की रक्षा करता है कालपी के सैनिक पराजित होकर भाग जाते है पर इस लड़ाई में राजा और वह यूवक देवी सिंग घायल हो जाते है उपचार के बाद दोनों स्वस्थ हुए देवी सिंग राजा का प्रिय हो गया वह राजा के ही साथ रहने लगा उधर कुमुद के प्रती शद्धा होने पर राजकुमार कुंजर सिंग के मन में उसके प्रती प्रेमभाव उत्पन होता है कुमुद भी कुंजर के प्रती आकरशित होती है इस प्रेम के कारण कुंजर सिंग कुमुद को अली मरदान और नायक सिंग दोनों से बचाने का संकल्प करता है इस बीच राजा नायक सिंग का स्वास्थ निरंतर गिरता गया एक दिन वह मर गया और राजा बना देवी सिंग आप सोच में पढ़ जाएंगे कि राजगुमार तो कुंजर सिंग था वह राजा क्यों नहीं बना इसका कारण है कुंजर सिंग का दासी पुत्र होना खुद कुंजर सिंग भी देवी सिंग के राजा बनाये जाने का विरोध करता है पर कुछ हो नहीं पाता राजा नायक सिंग की छोटी पतनी यानि छोटी रानी भी विद्रोह करती है वह स्वयम दिलिपनगर की गद्धी पर बैठना चाहती है इसके लिए वह अली मर्दान को राखी बन भाई तक बनाती है धूर्त नौकर राम दयाल यह सब करने में छोटी रानी की मदद करता है कुंजर इन सब से अलग स्वतंत्र वृत्ति का है वह देवी सिंग का तो विरोधी है पर अली मर्दान की सहायता लिये जाने का विरोधी है इस कारण से वह छोटी रानी के क्रोध का शिकार भी होता है कुंजर सिंग सिंग गड के खिले पर कबजा करके वही रहने लगता है पर सितिवस छोटी रानी भी अली मर्दान कुमुद के रूप का लोभी तो है पर सितिवस छोटी रानी भी वहां आ जाती है अली मर्दान कुमुद के रूप का लोभी तो है ही वह उसे अपने हरम में शामिल करना चाहता है अली मर्दान से भाइबीत होकर नर्पती सिंग कुमुद को लेकर विराटा के दुर्ग में चला जाता है उधर पुंजर सिंग को भी सिंगड छोड़ना पड़ता है वह देवी सिंग से पराजित हो जाता है भटकता हुआ विराटा के किले में पहुंचता है तो वहाँ उसे विराटा के दुर्गा मंदिर की रक्षा का भार सौपा जाता है छोटी रानी सिंगड के दुर्ग से निकल कर राम नगर के किले में शरण लेती है जो की विराटा का पुष्टैनी दुश्मन है अब अली मर्दान कुमुद को पाने के लिए विराटा पर आकर्मन कर देता है उधर देवी सिंग भी इच्छान होने पर भी विराटा पर ही आकर्मन करता है कारण है कुणजर सिंग कुंजर सिंग जो खुद कुमुद से प्रेम करता है उसकी रक्षा का भार लेता है विराटा की गढ़ी दोनों तरफ से घिर जाती है विराटा का राजा और वहां के सैनिक केसरिया वस्त्र धारन करके लड़ते हैं और अन्त में लड़ते लड़ते मृत्यू का आलिंगन करते हैं कुंजर सिंग कुमुद की रक्षा के लिए उसे लेकर मंदिर से बाहर निकलता है और जब वह बाहर निकलता है तो कुंद कुंजर सिंग के गले में जंगली फूलों की एक माला डालती है दोनों अलग-अलग राहों की ओर चले जाते हैं कुण्जर सिंग का सामना देवी सिंग से होता है वह देवी सिंग के हाथों मारा जाता है उधर अली मर्दान कुमुद का पीछा करता है पर वह उसके हाथ नहीं पढ़ती बेतवा में कूद कर प्रान त्याग देती है और अपना नाम विराटा की पद्मिनी सार्थक करती है फूल उड़ जाते हैं और गंध रह जाती है प्रिसिक्षार्थियो अभी आपने विराटा की पद्मिनी उपन्यास की कथा संक्षेप में सुनी अब यह हम देखेंगे कि किसी भी उपन्यास का विवेचन कैसे किया जाता है आपने कभी सुना भी हुगा कि किसी उपन्यास का विवेचन करने के लिए कुछ तत्मों को आधार बनाया जाता है कथावस्तु, पात्र एवं चरित्रचित्रण, परिवेश या वातावरण, समवाद योजना, भाषा शैली एवं उद्देश अथवा संदेश सिक्षार्थियो, विराटा की पद्मिनी को समझने समझाने के लिए भी हम इनहीं तत्तों को आधार बनाएंगे पर थोड़े से परिवर्तन के साथ, इसका कारण यह है कि यह है एक एतिहासी कुपन्यास है कथावस्तु को समझने के लिए हम कथा में इतिहास और लोक कथा और विशेवस्तु और संदेश, शीर्शकों के माध्यम से इसके कथानक की चर्चा करेंगे सिक्षार्थियो, विराटा की पद्मिनी में इतिहास प्रमुख नहीं है, उसका सहारा मात्र लिया गया है इसकी कथा जिन राज्यों से संबद्ध है वे राज्य हैं दलीपनगर, बढड़नगर, विराटा, रामनगर, भांडेर और कालपी इन राज्यों में से अधिकतर का उल्लेक इतिहास के किताबों में नहीं मिलता पर इनके गड़ और उनके अवशेश आज भी बुंदेल खंड में मौजूद हैं बुंदेल खंड के लोगों के बीच हम इतिहास से सम्मंधित अनेक लोग कथाएं और किमदंतियां प्रचलित देखते हैं इनहीं में से एक लोग कथा दांगी कन्या की भी है जिसे आधार बनाकर वर्मा जी ने अपने उपन्यास के कथा संसार का निर्माण किया है अपनी कल्पना को उन्होंने इस दांगी कन्या के रूप जनता की उसके प्रती असीम शद्धा उसके प्रेम और बलिदान की मारमिक कथा प्रस्तुत की है इस कथा में उन्होंने दिलीप नगर राज्य के आंतरिक सड्यंत्रों तथा छोटे छोटे हिंदू राजाओं के आपसी वैमनस्य और कालपी के फोजदार अली मर्दान से उनके युद्ध का वरणन करके कथा को और भी रोचक तथा सार्थक बनाया है इससे सपश्ट है कि विराटा की पदमिनी में इतिहास, लोग कथा और कल्पना का अद्भुत मिश्रण है वर्मा जी उस काल के अतिहासिक परिद्रिश्य को प्रस्तुत करते हैं और लोग कथाओं के मुदंतियों तथा कल्पना का भी सहारा लेते हैं सिक्षार्थियों, इस उपन्यास को और आगे समझने के लिए आईए अब इसके विशहवस्तु और संदेश की ओर चलते हैं किसी भी उपन्यास का यह उद्देश नहीं होता कि वह केवल कथा कहे और उसके माध्यम से पाठकों का मनुरंजन भर करे वर्मा जी कभी यह उद्देश नहीं था दर असल विराटा की पद्मिनी के माध्यम से वर्मा जी चरित्रों को आधार बनाकर बुंदेल खंड के दिव्य प्रेम और अपूर्व बलिदान को दिखाना चाहते हैं उपन्यास में कुंजर, कुमुद और गोम्ती जैसे पात्र हैं जो देशभक्ती, वीर्ता, निर्भीक्ता जैसे असाधरन गुणों का परिचय देते हैं अली मर्दान, जनारदन, नायक सिंग, राम दयाल जैसे पात्र, सत्ता के लिए शड्यंत्र, भोग विलास, स्वार्थादी में पड़े दिखाए गए हैं कुंजर सिंग और कुमुद दोनों में ही स्वदेश प्रेम की भावना कूट-कूट कर भरी हुई है और दोनों ही आत्म सम्मान और संस्कृति की रक्षा के लिए आत्म बलिदान करने का मार्ग चुनते हैं गोमती का चरित्र भी बलिदान और त्याक का अपूर उधारन प्रस्तुत करता है उपन्यास में बुंदेल खंड के लोग जीवन और प्राकृतिक परिवेश का मोहक चित्रण है विभिन पात्रों के परस्पर व्यवहार से मानविय विशेश्ताओं और उनकी चरित्र की उदात्तता का रेखांकन किया गया है स्वाधिन्ता और आत्मसंबान की रक्षा के लिए प्राणों का उत्सर करदेने का संदेश दिया गया है इस उपन्यास में यही इस उपन्यास की कथा की वस्तु है सिक्षार्थियो आईए अब हम उपन्यास के प्रमुक पात्रों के चरित्र चित्रन की विशेष्टाओं की चर्चा करें यानि इसके पात्र कैसी विशेष्टाएं रखते हैं ये हम यहाँ पर जानेंगे इस उपन्यास में कुछ पात्र ऐसे हैं जिनकी और संकेत भर किया गया है उनका विश्ट्रित चित्रन नहीं किया गया उधारण के लिए गुंदेल खंड के सामान ये एवं साधारण पात्र उनके शौर ये बलिदान और भावों का उपन्यास में उल्लेक है पर उनका अलग-अलग रूप में चित्रन नहीं है वे समूह के रूप में है इस उपन्यास की केंद्रिय पात्र दांगी कन्या कुमुध है जिसे विराटा की पदमिनी कहा गया है दांगी कन्या कुमुद को विराटा की पदमिनी इसलिए कहा गया है कि उसकी कहानी चितोड की पदमिनी या पदमावती से मिलती जुलती है एक साधारण दंगी किसान नर्पत सिंग की पुत्री है वहे और जन्म से अतीव सुन्दर है किशोरा वस्ता तक पहुंचते पहुंचते उसके सौन्दर्य और तेज की ख्याती चारों और फैल जाती है चंपा के समान गोरी, सुगंधमय तथा कमल के समान कोमल होने के कारण कुमुद पदमिनी नाम से विख्यात हो जाती है लोग उसे दुरगा का अवतार मानते हैं उसका पिता भी स्वार्थ वश उसे इसी रूप में प्रचारित करता है इस प्रकार उस पर देवत्व का आरोप हो जाता है दिलिप कुमार के राजकुमार कुंजर सिंग के प्रती उसका प्रेम विक्सित होता है पर दोनों ही इस विशे में चुप रहते हैं, मौन रहते हैं कुंजर सिंग के मारे जाने पर वह अलिमर्दान से अपनी रक्षा के लिए बेतवा नदी में छलांग लगा देती है इस प्रकार कुमुद का चरित्र दिव्य प्रेम और बलिदान की एक मधुर कल्पना है अभी तक आपने कुमुद के चरित्र को समझा और उसकी विशेष्टाओं को जाना इस उपन्यास का दूसरा प्रमुक पात्र है कुंजर सिंग वह है तो दिलिपनगर का राजकुमार पर दासी पुत्र होने के कारण राज सिंग हसन का अधिकारी नहीं है देवी सिंग को राज सिंग हसन का उत्तराधिकारी घूशित कर दिये जाने के बाद कुंजर सिंग की राजगद्धी पाने की ख्षीन आशा समाप्त हो जाती है इस बीच कुमुद से उसका प्रेम हो गया है और वह अपने कामुक पिता तथा कालपी के फोजदार अली मरदान से उसकी रक्षा करने का निश्चे कर चुका है देवी सिंग के राज सिंग हसन पर आसीन हो जाने पर वह विद्रोह कर देता है और सिंग गड नामक दुर्ग पर कबजा करके वहाँ भावी युद्ध के लिए सैन्य संगठन करना आरम कर देता है वह छोटी रानी द्वारा अली मरदान की सहायता लेने का विरूद करता है क्योंकि वह देश भक्त है और स्वार्थ वश विदेशियों की सहायता लेना उचित नहीं समस्ता एक इस्ति ऐसी आती है जब वह कुमुद के प्रती अपने प्रेम को छिपाता नहीं और उसकी रक्षा के लिए अपने प्रान तक दे देने की मनशा रखता है विराटा पर अली मर्दान और देवी सिंग एक साथ आकर्मन करते हैं कुंजर सिंग इस युद्ध में अद्भुत, वीर्ता और रण कौशल का परिचे देता है पर वह विराटा गढ का पतन रोक नहीं पाता गढ का राजा और अन्य सैनिकों के साथ कुंजर सिंग भी केसरिया बाना धारण करके जोहर वरत का संकल्प कर मंदिर से कुमुद को लेकर बाहर निकलता है बाहर निकलते ही देवी सिंग के हाथों वीर गती को प्राप्त होता है इस प्रकार कुंजर सिंग एक वीर योध्धा, स्वाभी मानी, देश भक्त और सच्चे प्रेमी के रूप में सामने आता है देश और प्रेम के लिए अपना सर्वस्व अर्पित कर देना, प्राणों की बली चड़ा देना, उसके चरित्र की प्रमुख पहचान है इस उपन्यास में अली मर्दान एक प्रमुख पात्र है, वह कालपी का फोजदार है, मुगल दर्वार की राजनीती से भी जुड़ा हुआ है वह कालपी के आसपास के हिंदू राज्यों पर नजर रखता है और उन्हें डराता धमकाता है उसके पास बड़ी सेना है और रणनीती का ग्यान भी उसे अच्छा है पालत में अपने सैनिकों की पराजाय के बाद वह दलीप नगर के राजा को एक पत्र भेशता है पत्र में कड़ी शर्तों का पालन न करने पर युद्ध की धमकी देता है नायक सिंग की मृत्यू के बाद वह विद्रोही छोटी रानी का राखी बंद भाई बन कर अपने दर्बारियों और रामदयाल के उकसाने पर कुमुद को अपनी रानी बनाने का निश्य करता है वह विराटा के गड़ को ध्वस्त कर देता है पर कुमुद को प्राप्त नहीं कर पाता अली मर्दान के चरित्र का एक उज्ज्वल पक्षबिय सिक्षार्तियों वह यह हिंदूओं की धार्मिक भावनाओं को चोट नहीं पहुँचाता वह दुर्गा का मंदिर ध्वस्त करने का प्रयास नहीं करता कुमुद कोभिरानी बनाने का निश्य तब करता है जब उसे यह समझाया जाता है कि वह दुर्गा का अवतार नहीं है और कुंजर सिंग उसे अपने प्रेमजाल में फंसा कर अपनी पत्नी बना लेगा अंत में वह कुमुद के प्रती शद्धा भाव से भी भर जाता है अतह वर्मा जी ने अली मर्दान को अनेक दुर्गणों के साथ धार्मिक सहिशनुता मानविय सहनुभूती सम्वेदन शीलता आदी के शासक के रूप में चित्रित किया है अब कुछ ऐसे पात्र हैं जो हैं चाहे प्रमुक नहों बड़े पात्र नहों लेकिन हैं जैसे नायक सिंग्ग वह दिलिपनगर का राजा है वह अयोग विलासी, संकी, आधा पागल, असंयमी, अतिक्रोधी, विवेखीन और डिंग हाकने वाला साथ ही अविचारी, अविश्वासी, कान का कच्चा और चरित्रहीन है वह उन सामंतों का प्रतिनिधी है जो अपने राज्य को मिट्टी में मिला देते हैं उसके राज्य में प्रजा दुख भोगती है और दर्बारी खुशामदी वृत्ती अपना कर राज्य को दुर्वल और साधन हीन बनाते हैं एक पात्र है रामदयाल जो राजा नायक सिंग का मुह लगा और प्रियप नौकर है वह अत्यंत स्वार्थी, जूठा, खुशामदी, आत्म सम्मान से स्शून्य, मकार, धर्म भाव से रहित, कुरूर, कायक और चरितरहीन व्यक्ती है राजा नायक सिंग की वासना पूर्ती के लिए वह यूतियों का अपरहन करता है छोटी रानी के आदेश पर जनार्दन शर्मा का सिरकार्टर लाने का वचन देता है छोटी रानी के साथ मिलकर तरह-तरह के कुचक्र रचता है खुल मिलाकर वह एक खल चरितर का प्रतिनिधितु करता है सिक्षार्थियो अब तक जो हमने चर्चा की उसके माध्यम से आपने कुछ चीजों पर ध्यान दिया होगा और कुछ चीज़ें आपको समझ में आई होगी जैसे हमने ये चर्चा की की व्रिंदामनलाल वर्मा किस काल के उपन्यासकार है उनका महतु क्या है विराटा की पदमिनी उन्होंने क्यों लिखा विराटा की पदमिनी की विशयवस्तु क्या है उसका कथानक कैसा है इसके साथ साथ उसमें जो चरित्र मिलते हैं जो पात्र मिलते हैं उनमें से जो प्रमुक पात्र हैं उनकी क्या-क्या विशेश्टाएं हैं यह अब तक जो हमने चर्चा की यह इस उपन्यास को समझने के लिए एक अंश की प्रस्तूति थी अगले अंश में हम इस उपन्यास की कुछ और तत्यों के आधार पर समिक्षा करेंगे तो आप प्रतीक्षा कीजिए उस अगले अंश की